हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल दिपास कीचन तो आज हम बनाने वाले हैं सबकी पसंदिता खटी, मीठी और चटपटी आवला कैंडी तो आज हम छोटे आवले की कैंडी बनाने वाले हैं तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं यहां मैंने चोटा वाला आवला लिया है कोई इसे स्टार गुजबेरी, चक्री आवला या फिर मोर आवला भी केते हैं आप इसे कौन से नाम से जानते हैं आप मुझे कमेंट्स करकर जरूर बताईए तो यहां हमने लिया है एक किलो छोटा वाला आवला अब हम ग्यास पर रखेंगे एक पतीला और उसमें हमने लिया है पानी और पतीले पे रख देंगे एक छलनी और उस पर डाल देंगे आवला अब हमें दो से तीन मिनिट के लिए इसे स्टेम करके लेना है तो तीन मिनिट हो गया है अब हम आवले को चेक करेंगे तो देखिए आवला अच्छे से सौफ्ट हो गया है अब हम इसे निकाल लेंगे उसी प्रकार हम दूसरे आवले भी डाल लेंगे हमने दो बैचेस में आवलो को स्टीम करके लिया है अब हम लेंगे चीनी तो एक किलो आवला के लिए हमें यहाँ चाहिए 300 ग्राम चीनी कैंडी के लिए इतनी चीनी एकदम परफेक्ट है अब हम स्टीम किये हुए गरम आवलो में डालेंगे चीनी और चीनी को अच्छे से आवलो में मिक्स करेंगे गयास की फ्लेम को हमने लो रखा है आवला एक आवशदिया फल भी है इसका सेवन करने से हमें काफी फाइदे मिलते है आवला में विटामिन सी भरपुर मात्रा में पाई जाती है और इससे हमारे बाल काले और घने भी रहते है पाँच मिनिट के बाद चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और बीच बीच में हमें चम्मच से इन्हें चलाते रहना है अब हम और दस मिनिट अच्छे से पकाएंगे दस मिनिट के बाद चास्टनी थोड़ी गाड़ी हो गई है फिर भी हमें इसे और थोड़ी देर पकाना है पाँच मिनिट के बाद अब हम डालेंगे एक टेबल स्पून काला नमक और अच्छे से मिक्स करेंगे फिर से हमें दस मिनिट के लिए आवलो को पकाना है तो यहां हमारे दस मिनिट हो गए है और चाशनी भी पहले से गाड़ी हो गई है टोटल हमें 30 मिनिट लग गए है अब हम गयास की फ्लेम को करेंगे बन अब हम लेंगे एक बड़ी थाली और उसमें डालेंगे आवला तो यहां हमने चाशनी बिलकुल भी नहीं निकाली है हमने ठंडा करके लिया है और सारी चाशनी हमारे आवलो के अंदर चली गई है अब हम फैलाते हुए इसे थाली में डालेंगे इसी प्रकार मैंने दूसरी थाली में भी आवले डाल दिये है अब हम इन्हें रखेंगे दूप में देखिए फ्रेंड मैंने दोनों भी थाली रख दी है कड़ी दूप में अब हम देखेंगे शाम को तो शाम के पाच बज गए है अब हम कैंडी को थोड़ा सा अलट पलट करेंगे उससे कैंडी को अच्छे से धूप लगेंगी दूसरे दिन भी हमें आवला धूप में रखना है और मैंने एक ही थाली में सारा आवला निकाल लिया है अभी कलर भी चेंज हो गया है दो दिन के बाद हमारी खटी मेठी चटपटी आवला कैंडी बनकर रेडी हो गई है ये बहुत ही टेस्टी लगती है आप ये रेसिपी जरूर ट्राइ करिए और अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो एक कमेंट्स करकर जरूर बताइए आप ये कैंडी एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होंगी और रेसिपी देखते देखते एक लाइक जरूर करें और आप मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फैमेली फ्रिंट के साथ शेयर करिए बाई बाई